नमस्कार दोस्तों आपका बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यव चैनल दो ट्रेडबूल ऑफिशिल में दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कुस करने वाले हैं कि बैंक निफ्टी कल 19 जून के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है आपके कॉल पुट के क्या टार्गेट रहेंगे बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने आज कहां पे कामकाज किया शुकरवार के दिन और मार्केट में कैसा दिन रहा हूँ सो फ्राइडे को दोस्तों पहले तो मार्केट ने हमें एक हलकी फुलकी एक हमें फ्लाट उपनिंग दी मैगनिफटी के अंदर और उसके बाद दोस्तों मार्केट कंटिनिस्ली जैसे हमने थर्जडे की राप को वीडियो में बताया था कि उपर की तरह जाने की कुशिश दोस्तों इन काफी अच्छी मुवमेंट को हमने कैप्चर किया मार्केट के अंदर और बहुत ही अच्छा मूव मार्केट में देखने को नदर आया जब मार्केट ने अपना तक्रीबन 12 बजे से लेकर 2 बजे तक यह जो एक चैनल बनाया था अपने लिए इस चैनल का जैस से ही मार्केट ने ब्रेक डाउन दिया ब्रेक आउट दिया बहुत ही जबरदस्त मार्केट के अंदर एक शॉर्ट कवरिंग हमें फ्राइडे को देखने को मिलती है और तकरीवन तीन बजे तक मार्केट फ्यूचर स्चाट पर 44,234 का लेवल यहां पर टच करके आती है लास्ट के आदेफ और घंटे में खलकी फलकी प्राफिट बुकिंग देखने को मिलती है और मार्केट जो क्लोजिंग हमें देखकर जाती है फ्यूचर स्चाट पर वो देखकर जात फ्राइडे के दिन तकरीबन माइनस 108 पॉइंट पर बंद हुआ है, नास्टैक जो है ब्रॉडर इंडिक्स वो तकरीबन माइनस 101 पॉइंट पर बंद हुआ है और अगर हम S&P इंडिक्स की बात करें तो वो भी यहां पर 300 इंडिक्स तकरीबन माइनस 16 points के आसपास SDX Nifty की बात करते है तो Singapore Nifty भी यहाँ पर तकरीबन flat बंद हुआ है तकरीबन plus 3 points के साथ तो यह सबी चीज़े market के अंदर एक flat opening back Nifty में आपको देखती हुई नजर आ सकती है मतलब market यही पर इसी level पर 43, 990 to 43, 442 अब आप देख सकते हैं market एक अपने लिए channel follow करती हुई जा रही है तो दोस्तों आपको याद रखना है आपको market में इस channel के नजदीक आते ही buy की positions यहाँ पर करनी है और channel के upside पर तकरीबन sell की positions मतलब जैसे ही market माल लीजिए flat open होने के बाद अगर यह नीचे की तरफ निकलती है तो इस level पर यहाँ से हम call की position market में बना सकते हैं यह level है futures chart पर 43,915 का इस area पर आपको market support लेती भी नज़र आती है तो इसके उपर निकलते ही call की positions हम market में बना सकते हैं और जो आपके market के अंदर target रहेंगे वो उपर की तरफ पहला target back 50 में 44,083 futures chart पे और दूसरा target 44,234 तक का रह सकता है put की position माल दीजिए market flat open होती है और open होते ही आपको तकरीवन इस area में नज़र आती इस trend line के आसपस आपको नज़र आती है तो आप एक short position market में कर सकते हो और आपके जो target market में होंगे वो नीचे channel तक नीचे की तरफ towards 43,990 और 44,000 43,915 towards the lower channel आपको मिल सकते हैं तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आई है तो like का button जुरू प्रिस करिएगा आपने अगर भी तक channel को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे miss ना हो live stream को देखते रहे because जब तक मैं जो levels mark करता हूँ आप उसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक लिए नमस्ते thank you and bye bye